epfo से हाथ जोड़ के निवेदन करना है, रिक्वेस्ट करनी है, प्रभु। अभी करंट में pf members को तीन प्रॉब्लम आ रही है, तीन प्रॉब्लम से गुजरना पड़ रहा है। पहली तो ये कि अगर किसी pf member ने एडवांस में pf का पैसा निकालने के लिए फॉर्म 31 अप्लाई किया था या फिर फॉर्म 1910C apply किया था फुल एंड फाइनल सेटलमेंट के लिए, या फिर मंथली पेंशन के लिए फॉर्म 10D apply किया था, तो epfo का जो यूएन मेंबर का जो पोर्टल है वहां पर तो शो हो रहा है claim under process, but EPFO का जो पासबुक का जो पोर्टल है वहां पर जब क्लेम स्टेटस देखते हैं तो वहां पर शो नहीं हो रहा। तो पहली प्रॉब्लम ये आ रही है। दूसरी प्रॉब्लम ये आ रही है कि जब आप pf का पैसा ट्रांसफर करने की जब रिक्वेस्ट सबमिट कर देते हैं, epfo की तरफ से आपका pf का पैसा ट्रांसफर कर भी दिया जाता है, बट फिर भी यहाँ पर epfo का जो यूएन मेंबर का जो पोर्टल है यहाँ पर स्टेटस दिखाता है not available. दूसरी प्रॉब्लम ये। तीसरी, pf members ने एडवांस में या फिर पूरा pf का पैसा निकालने के लिए 1910C apply किया या फिर फॉर्म 31 अप्लाई किया एडवांस में निकालने के लिए, तो किसी को 20 दिन हो गए, किसी को 25 दिन हो गए, किसी का एक महीना हो गया है, अभी तक उनका जो क्लेम है वो अंडर प्रोसेस शो हो रहा है। कई दिन से उनका जो क्लेम है वो सेटल नहीं हो रहे। तो ये तीन प्रॉब्लम अभी करंट में pf members जो है फेस कर रहे हैं। अब इसका सॉल्यूशन क्या है? देखिए, सॉल्यूशन इसका कुछ नहीं है। सॉल्यूशन ये है कि आपको इंतजार करना है, वेट करना है, क्योंकि दिक्कत किसकी तरफ से है? दिक्कत epfo की तरफ से है, epfo का जो सिस्टम है उसकी तरफ से है। जैसा कि आप सभी को पता भी होगा, मैंने वीडियो भी बनाई थी अभी कुछ दिन पहले, epfo यानी कि कर्मचारी भविष्य निधि संगठन के जो कर्मचारी हैं, जो एम्प्लॉय है, उनकी जो यूनियन है, उनकी जो एसोसिएशन है, उन्होंने सरकार को एक लेटर जारी किया था, एक लेटर लिखा था सरकार को कि epfo का जो IT system है वो बिल्कुल जो है ख़राब हो चुका है, सही ढंग से काम नहीं कर रहा, काफ़ी सारी उसमें जो है कमियां हैं, खामियां हैं, और सरकार से निवेदन किया था, रिक्वेस्ट करी थी कि इसको जल्द से जल्द जो है ठीक किया जाए, अपग्रेड किया जाए, बदलने की ज़रूरत है, इसमें जो है इम्प्लीमेंट करने की ज़रूरत है। ये जो प्रॉब्लम है epfo के IT system की प्रॉब्लम है, इसमें आप और मैं कुछ नहीं कर सकते, ओनली क्या कर सकते हैं, वेट कर सकते हैं बस। अगर आप epfo को ट्वीट करोगे, मेल करोगे, ग्रीवेंस डालोगे तो कुछ नहीं होने जाने वाला भाई। सरकारी सिस्टम है, आपको प्रतीक्षा करनी पड़ेगी, इंतजार करना पड़ेगा, वेट करना पड़ेगा। तो ये है इसका समाधान। समझ में आ गया? अगर नहीं आया तो फिर मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, अगर Claim Under Process है कई दिनों से, या फिर जो है ट्रांसफ़र किया not available दिखा रहा है, या फिर पासबुक पोर्टल पर क्लेम स्टेटस नहीं दिखा रहा, तो ये आपकी दिक्कत नहीं है, आपके अकाउंट में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, दिक्कत है epfo के सिस्टम में। तो आपको क्या करना है, 10-15 दिन वेट करना है। अगर पहले कोई अपडेट आता है, पहले कोई सॉल्यूशन इसका निकलता है, तो मैं आपको वीडियो के माध्यम से जानकारी दे दूंगा। बाकी जो भी ये प्रॉब्लम चल रही है, जो भी ये प्रॉब्लम आ रही है, pf members face कर रहे हैं, इनका कोई समाधान आता है, epfo की तरफ से कोई अपडेट आता है, अगर ये प्रॉब्लम ठीक हो जाते हैं तो मैं ज़रूर आपको वीडियो के माध्यम से जानकारी दूंगा। तब तक आपको क्या करना है, वेट करना है, प्रतीक्षा करनी है, epfo से हाथ जोड़ के निवेदन करना है, रिक्वेस्ट करनी है, प्रभु ठीक करो जल्दी अपने सिस्टम को। एक नहीं, हजार नहीं, करोड़ों PF members को ये समस्या आ रही है। जब PF members अपना पैसा समय पर ही नहीं निकाल पा रहे, समय पर उनका पैसा काम नहीं आ रहा, तो फिर क्या फ़ायदा अपनी सैलरी से PF कटवाने का। ये जिस तरह से इनका काम होता है, काम करने का जो तरीका है, प्रोसेस इनके सिस्टम का, भाई मेरे को बड़ा बेकार लगता है इनका सिस्टम, क्या बोलें, अच्छा नहीं है ज़्यादा बोलना भी, ठीक है। तो आपको इंतजार करना है, वेट करना है, प्रतीक्षा करनी है। जब भी कोई नया अपडेट आएगा आपको हर बार की तरह सारे अपडेट मैं आपको वीडियो के माध्यम से दे दूंगा। आज की वीडियो में इतना ही था, आशा करता हूँ जानकारी पसंद आई होगी। आपके मन में आपकी क्या राय है EPFO का जो IT system है उसके बारे में कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा, मैं रीड करूंगा आप क्या कहना चाहते हैं, आपकी क्या राय है, क्या फीडबैक है। देखते हैं, मेरी राय कुछ अलग हो सकती है, आपकी राय कुछ अलग हो सकती है। क्या पता आपको EPFO का जो IT system आपको अच्छा लगे, बढ़िया लगे। बाकी तो वो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करोगे तभी पता चलेगा। तो कमेंट कीजिए, चेक करते हैं आपके कमेंट, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतने था, मिलते हैं जल्द एक और नई जानकारी के साथ। अपना ख्याल रखिएगा, बाय बाय, टेक केयर।